नमस्कार, मैं हूं सीमा चौधरी। इस वक्त मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में उपस्थित हूं। वाराणसी का एक क्षेत्र है शिवपुर, यहाँ पे kanshiram awas है। मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ये kanshiram awas है। इसमें बहुत से परिवार जो है अपने परिवारों के साथ रहता है, अपना जीवन यापन करता है। लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसी सच्चाइयाँ हैं जो आपको हैरान करके रख देगी। जी हाँ, आज मैं उन्हीं सच्चाइयों से आपको रूबरू कराने वाली हूँ और बताने वाली हूँ कि यहाँ के जो लोग हैं किन परिस्थितियों में अपना जीवन यापन कर रहे हैं अपने परिवार के साथ।
ये है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र का शिवपुर स्थित kanshiram awas. इस कॉलोनी में लगभग 1500 से अधिक आवास हैं,
जी मैं नाजमा बीबी।
आप एक बात बताइए, यहाँ पे किन किन समस्याओं का सामना आप लोगों को करना पड़ रहा है?
यहाँ पर देखिए, सबसे पहली समस्या तो बिजली की है, दूसरी समस्या जो है यहाँ पे जो है पानी की है, तीसरी समस्या यहाँ पर नीवल जो है सीवर और नाली की है, जो कि नाली में जो है पूरा सीवर का पानी बह रहा है नाली में, और इसके कारण मच्छर से जो है यहाँ के लोग बीमार पड़ रहे हैं। यहाँ गरीबी या मजदूरी करने वाले लोग अपना इलाज जो है नहीं कर पा रहे हैं, जिसके कारण लोगों को बहुत दिक्कतें सहनी पड़ रही है।
जहां रिक्शा ऑटो चलाने वाले, मजदूरी करने वाले, सफाई करने वाले, बोरा ढोने वाले और दूसरों के घरों में काम करने वाले लोग रहते हैं। लोगों को यहां रहते हुए लगभग 1.5 दशक हो चुके हैं।
आप बता सकती हैं यहाँ पे रहने वाले ज़्यादातर लोग क्या काम करते हैं?
ज़्यादा रहने वाले वही टाली है, रिक्शा है, टोटो है, पूड़ी बेलने जाती हैं औरतें।
कितने दिनों से रह रही हैं आप यहाँ पे?
हम जब से आवास मिला तब से।
तब से मिला है।
12-13 साल।
क्या क्या परेशानियाँ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रही है?
बस यही परेशानी ज़्यादा है।
बस यही सब परेशानी मैडम, ये गंदगी रहता है, कोई सुनवाई नहीं होता। तीज त्यौहार तो चूना छिड़का जाए, मच्छर इस कदर की है, गंदगी नहीं साफ होता, सीवर जाम होता है। अब डोम त्यौहार को कहो तो कहेंगे 2000 दीजिए, 3000 दीजिए,
अब देखिए ये पानी जो है अंदर से जाने का जो है पानी ऊपर से बह रहा है।
हाँ, ऊपर नीचे बंद है ना।
इतनी गंदगी रहता है, पीने का पानी में बदबू आने लगता है, कोई सुनवाई नहीं होता मैडम।
इस आवास की स्थिति बहुत ही जर्जर हो चुकी है। ना पानी की व्यवस्था है, ना ही नाली की।
तो सीवर उवर इतना ज़्यादा भर गया है, गंदगी, बदबू, मच्छर वगैरह बहुत ज़्यादा आ रहे हैं।
बला का हाल देख रही है,
बोला जा रहा है तो इसका कोई सफाई के लिए कोई वही नहीं हो रहा है, कैसे होगा बताइए।
इन मकानों की स्थिति इतनी जर्जर हो चुकी है कि कभी भी कोई बड़ा हादसा हो सकता है।
कितने साल से आप यहाँ पे रह रही हैं?
13 साल।
एक बात बताइए, यहाँ पे कुछ जो मकान दिख रहे हैं वो पूरी तरीके से जर्जर दिख रहे हैं, इसमें डर नहीं लगता क्या?
हाँ, जर्जर है मकान।
डर तो लग ही रहा है, मगर क्या करें मैडम, मजबूरी है।
मजबूरी है इंसानों की।
कभी आप लोगों ने किसी को आवेदन दिया, कंप्लेन किया, किसी अधिकारी तक अपनी बात रखी?
रखे, मगर उसने कहा कि जब आप लोग को रहना आप अपने से मरम्मत करिए, आप रहिए। अब मायावती दे दी तो आपको आप थोड़ा करने आएंगी, आपको टूट फूट रहा है, अपना बनवाइए करिए।
यहाँ कुछ मकान बहुत जर्जर दिख रहा है,
हाँ, देख नहीं रही, कुल टूटा फूटा हुआ देख नहीं रही सब।
तो डर नहीं लगता?
अब क्या करे, रहने को कहीं ठिकाना नहीं।
डर तो लगता है, कहीं
हाँ, क्या करे, भगवान के नाम से हम लोग रहते हैं।
मजबूरी है।
मजबूरी, घर कहीं ठिकाना नहीं ना है।
शहर को स्वच्छ रखने का काम करने वाले खुद बदहाली में जी रहे हैं। जब जब ये अपनी आवास की समस्या लेकर प्रशासन के पास जाते हैं, इनकी कोई सुनवाई नहीं होती।
नाला 3-4 साल से यहाँ बह रहा, कोई सुनवाई नहीं है। इतना लोग आएंगे नेता बनने परेता बनने, कोई कुछ करने वाला नहीं है। बस बच्चे को पढ़ाई के लिए इतना इतना सुनाएगा, ये हो रहा है वो हो रहा है, जा रहा इंसान फार्म भरवाने वापस चला रहा है। हर जगह 2000 3000 घूस दो।
प्रशासन और सरकार शायद किसी हादसे के इंतजार में है।